हेलो बच्चा लोग, की हाल चाल। I hope you all are doing well. जैसा कि आपने पहली वीडियो में देखा था किंगडम मोनरा के बारे में और डाइवर्सिटी के बारे में आपने पढ़ा था कि डाइवर्सिटी क्या होती है, हम लोग उसको कैसे डिफाइन करते हैं, हायरार्की क्या होती है, ठीक है। और हम लोगों ने पढ़ा था बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर सिस्टम क्या होता है, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन क्या था, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम क्या था, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम जो आर एच विटाकर ने दिया था वो कैसा था। आज हम लोग पढ़ेंगे kingdom protista के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें kingdom protista की, तो जो kingdom protista है it includes unicellular eukaryotic organism. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें यूनिसेलुलर आते हैं ऑर्गेनिज्म, लेकिन वो यूकैरियोटिक होते हैं, यानी उनका न्यूक्लियस वेल डिफाइंड होता है। जबकि मोनरा के केस में भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे, लेकिन वो यूकैरियोटिक नहीं, वो प्रोकैरियोटिक थे, ठीक है। लाइक यूनिसेलुलर एल्गी, इसमें कैसे आते हैं यूनिसेलुलर एल्गी? यूनिसेलुलर एल्गी ऐसे एल्गी जो सिंगल सेल वाले होते हैं, जैसे क्लोरेला। और क्लोरेला के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये जुड़ी हुई है कि जो क्लोरेला है इसमें प्रोटीन बहुत ज्यादा पाया जाता है, तो ये स्पेस ट्रेवलर्स यूज करते हैं, ठीक है। ये जो प्रोटीन होता है क्लोरेला, ये स्पेस ट्रेवलर्स यूज करते हैं। आगे हम बात करें Chlamydomonas, diatoms, protozoa, unicellular fungi जैसे ऊमाइकोटा एंड स्लाइम मोल्ड्स। तो ये कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म है, यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो कि kingdom protista में आते हैं। कुछ एल्गी हो गए, प्रोटोजोआ और साथ साथ में फंजाई। और आपको एक और इसकी खासियत बताया, जो kingdom protista है ये सारे किंगडम से जितने भी यूकैरियोटिक किंगडम है ये उनसे कुछ ना कुछ मैच करता है। फॉर एग्जाम्पल एल्गी, एल्गी किससे मैच कर रहा है? प्लांट से मैच कर रहा है। प्रोटोजोआ किससे मैच कर रहा है? एनिमल से मैच कर रहा है, ठीक है। और यूनिसेलुलर फंजाई ऊमाइकोटा किससे मैच कर रहा है या स्लाइम मोल्ड किससे मैच कर रहा है? फंजाई से मैच कर रहा है। तो ये हम कह सकते हैं कि जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन protista में होता है वो बच्चा ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक दोनों मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है। क्यों? ऑटोट्रॉपिक एल्गी की वजह से हो गया और हेटेरोट्रॉपिक यहाँ एनिमल जैसे प्रोटोजोआ वगैरह की वजह से हो गया। और फंजाई वगैरह को आप तो पता ही है सैप्रोफाइट्स होते हैं ना, इंपॉर्टेंट डिकम्पोजर, हेटेरोट्रॉप्स में आ जाएंगे। आगे हम बात करेंगे फाइलम प्रोटोजोआ की। फाइलम प्रोटोजोआ की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। ये kingdom protista था, kingdom protista के अंदर फाइलम हम लोग पढ़ते नहीं species, genus, family, order, class, phylum और डिवीजन, किंगडम। तो अब हम बात करेंगे फाइलम प्रोटोजोआ की, क्योंकि फाइलम किसके लिए यूज होता है? एनिमल के लिए, और डिवीजन किसके लिए यूज होता है? प्लांट के लिए। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, नीट में क्वेश्चन पूछा जा चुका है इसका, और जो, जो भी मेडिकल के एंट्रेंस पहले होते हैं तो उसमें कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। आगे हम पढ़ते हैं मोस्टली प्रोटोजोआ, यानी मोस्टली जो प्रोटोजोआ होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं, पानी में पाए जाते हैं। वो फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं, मेराइन वाटर भी हो सकते हैं। मेराइन वाटर यानी सी वाटर। इसके साथ साथ लिव सॉलिटरी और इन कॉलोनीज, ये सॉलिटरी रहते हैं। सॉलिटरी का मतलब होता है कि अकेले या फिर कॉलोनी में रहते हैं। फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और पैरासिटिक भी हो सकते हैं। फ्री लिविंग का मतलब किसी पर डिपेंडेंट नहीं होंगे, और पैरासाइट का क्या मतलब होता है कि ये अपने होस्ट से न्यूट्रिशन लेंगे।
जैसे ह्यूमन बींग्स की अगर बात करें तो ह्यूमन बींग्स के सर पे लाइस रहते हैं, जुएँ, तो जुआ क्या हो गया, पैरासाइट हो गया, और हम लोग क्या हो गए, होस्ट हो गए। तो ये जो प्रोटोजोआ है ये पैरासाइट की तरह भी रह सकते हैं दूसरे के अंदर। या सिम्बायोटिक एसोसिएशन, सिम्बायोटिक एसोसिएशन मतलब भैया कुछ काम तुम हमारे लिए करो, कुछ काम हम तुम्हारे लिए करेंगे, है ना। सिम्बायोटिक एसोसिएशन यानी कुछ वर्क ये दूसरे के लिए करते हैं और दूसरा कुछ वर्क इनके लिए करता है। जैसे हम लोग लाइकेन पढ़ते हैं ना, symbiotic association between algae and fungi, तो सेम सेम मतलब टाइप में प्रोटोजोआ भी सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहते हैं। बॉडी नेक्ड और कवर्ड बाय पेलाइकल और हार्ड शेल, इनकी बॉडी नेक्ड रहती है यानी विदाउट कवरिंग की रहती है, या कवरिंग होती है तो पेलिकल, पेलिकल क्या होता है, प्रोटीन की कवरिंग होती है, ये यूग्लीना में पाई जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको पढ़िएगा, ठीक है। पेलाइकल की कवरिंग, पेलिकल की कवरिंग किस पे पाई जाती है, यूग्लीना पे, ठीक है। और यूग्लीना के बारे में एक और बात बताती है, Euglena is the connecting link between plant and animal, क्योंकि जब सनलाइट प्रेजेंट रहेगी तो ये क्या करेगा, अपना फूड खुद से बना लेगा, और जब सनलाइट प्रेजेंट नहीं रहेगी तो ये पूरी तरह से हेटेरोट्रॉपिक हो जाएगा। आगे पढ़ते हैं, इनका साइटोप्लाज्म डिफरेंशिएटेड होता है आउटर एक्टोप्लाज्म और इनर एंडोप्लाज्म में। Locomotion by pseudopodia, flagella and cilia, इनमें लोकोमोशन सूडोपोडिया से होता है, फ्लैगला से होता है, सीलिया से हो सक-, होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पैरामीशियम, पैरामीशियम के आउटर सरफेस पे यहाँ सीलिया पाया जा रहा है, ठीक है। तो इसमें ये लोकोमोशन और फूड कैप्चरिंग सीलिया से हो जाता है। सूडोपोडिया अमीबा में ये भी लोकोमोशन और फूड कैप्चरिंग में मदद करता है, और यूग्लीना में फ्लैगलम ये भी फूड कैप्चरिंग में मदद करता है और लोकोमोशन में मदद करता है, ठीक है। तो ये तीन स्ट्रक्चर, सीलिया हो गया, सूडोपोडिया हो गया, यहाँ पे आई नहीं है, और फ्लैगलम हो गया, ये तीनों स्ट्रक्चर किस चीज में हेल्प करता है, ये फूड कैप्चरिंग में मदद करता है और साथ में लोकोमोशन में हेल्प करता है। आगे पढ़ते हैं हम लोग, ये रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन आपको पता ही है, सिंगल ऑर्गेनिज्म किसमें डिवाइड हो जाता है, टू में, जैसे अमीबा होता है। मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन आप थोड़ा देख लीजिए, मल्टीपल फिजन में फॉर एग्जांपल ये पेरेंट है, ठीक है, ये पेरेंट का न्यूक्लियस है, और पेरेंट का न्यूक्लियस ये ऐसा बोला जाता है मल्टीपल फिजन के लिए, nuclear division not followed by cell division, यानी न्यूक्लियस डिवाइड करता रहता है, ठीक है, लेकिन सेल डिवाइड नहीं करता। तो न्यूक्लियस डिवाइड कर करके कर करके कई मल्टी न्यूक्लियर हो जाते हैं, और फिर उनके चारों तरफ ये क्या करते हैं, थोड़े साइटोप्लाज्म और अपने चारों तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन की कोटिंग बना लेते हैं, और इसके बाद ये एक वॉल के अंदर रहते हैं, ठीक है। इस वॉल को क्या बोलते हैं बच्चों, सिस्ट, इस वॉल के अंदर रहते हैं। और जब फेवरेबल कंडीशन आती है तो ये वॉल ब्रेक डाउन कर जाती है और ये सारे नए ऑर्गेनिज्म बाहर आ जाते हैं, ठीक है ना। यानी कि ये पेरेंट न्यूक्लियस था, पेरेंट न्यूक्लियस डिवाइड करके छोटे छोटे न्यूक्लियस में डेवलप हो गया, जिसके चारों तरफ मेम्ब्रेन पाई जा रही है, ठीक है। और इसके बाद ये सिस्ट के अंदर है जो कि प्रोटेक्टिव कवरिंग है, फिर प्रोटेक्टिव कवरिंग टूट गई और फिर बाकी ये लोग अपना जो भी था मतलब वर्क को करने लगे, ठीक है। यानी ये सब फिर से अब नए ऑर्गेनिज्म बन चुके हैं। तो आगे अब हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। और अगली चीज क्या है कि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, कॉन्जुगेशन से होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। कॉन्जुगेशन क्या होता है, type of and genetic transfer of genetic material, इसमें जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर होता है। आगे अब हम लोग पढ़ते हैं फाइलम प्रोटोजोआ।
फाइव क्लास में डिवाइड है, ठीक है, ये फाइव क्लासेस में डिवाइड है। सबसे पहला क्लास कौन सा है? मैस्टिगोफोरा। इनके पास लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है? फ्लैगला होता है। इसका एग्जांपल है युगलिना, ट्राइपनजोमा और लेशमैनिया यानी काला अजर। ट्राइपनजोमा यानी स्लीपिंग सिकनेस, टीसी टीसी फ्लाई से मतलब इसको स्प्रेड करती हैं, और लेशमैनिया काला अजर, इसको ब्लैक फीवर भी कहते हैं, ठीक है। इसमें स्प्लीन वगैरह में प्रॉब्लम आ जाती है। स्प्लीन क्या होती है? ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसी। इसके साथ साथ में जो आरबीसी आरबीसी के काउंट कम हो जाते हैं, लीवर में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो इससे ब्लैक फीवर से ये होता है। काला अजर आप लर्न कर सकते हैं, काला यानी ब्लैक, ठीक है, तो ब्लैक फीवर। आगे Sarcodina, Rhizopoda. In this class pseudopodia is use for both locomotion and catching, यानी सैरकोडिना या राइजोपोडा में क्या होता है कि लोकोमोटरी ऑर्गन सूडोपोडिया होता है, ठीक है। इसका एग्जांपल आप समझ गए, सूडोपोडिया तो अमीबा से तो रिश्ता इसका ही है। इसके बाद Sporozoa, Sporozoa lack locomotory organ, Sporozoa में लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होता, जैसे सारे पैरासाइट। एग्जांपल इसका क्या है? प्लाज्मोडियम। और आपको पता है कि प्लाज्मोडियम से बहुत ही अच्छी, बहुत ही मतलब खतरनाक बीमारी होती है, वो बीमारी कौन सी है? मलेरिया, ठीक है। आगे पढ़ते हैं सीलिएटा। सीलिएटा का सिंपल सा लोकोमोटरी ऑर्गन सीलिया होगा, एग्जांपल इसका पैरामीशियम। और लास्ट में सुक्टोरिया, इसमें एडल्ट विदाउट लोकोमोटरी ऑर्गन, इसमें जो एडल्ट होते हैं उसमें लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होते, जैसे एफियोलोटा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, be happy and keep on smiling. Thank you.